हेलो व्यूअर्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको हुक सिलाई मशीन से कैसे लगाते हैं इसके बारे में बताऊंगी। इसके लिए मशीन को मैंने रेड पे, सी पे और तीन पर इसको सिलेक्ट कर लिया है। अब जो इसका ऑल पर्पज़ हुड है उसको हम उतार देंगे और इसके नीचे जिस पर हमने हुक लगानी है उस कपड़े को रखेंगे और हुक को इसके नीचे सेट करेंगे। पहले हम इसके ऊपर वाला हिस्सा जो है वो उसको बनाएंगे। पहले मशीन को धीरे से हम घुमाकर देखेंगे कि ये कहाँ पर इसका जो सिलाई है वो सेट हो रही है। पहले एक दो सिलाई जो हम है वो धीरे से लगाएंगे और अब इसको तेज़ी से घुमा लेंगे। ये देखिए मैंने इसके ऊपर इस तरह से ये टाँका लगा लिया है। अब हम हुक को इसके नीचे थोड़ा सा सरका, स्टिच को सरका लेंगे और हुक को इस तरह से इस पर हैंग कर देंगे। एक्स्ट्रा धागों को हम निकाल लेंगे। ये देखिए अब हम इसको जो नीचे इसके दो होल बने हुए हैं इस इसमें इसको सेट करेंगे। पहले हम धीरे से मशीन को इसके ऊपर सेट करेंगे। ये देखिए दोनों तरफ से हम इसको अब तेज़ी से मशीन को घुमा लेंगे। ये दोनों टांके अच्छी तरह से लग गए हैं। एंड में हम इसको स्ट्रेट स्टिच से रखेंगे और रेड बटन पर ही इसको रखकर टांका लगाएंगे। रेड बटन से जो मशीन है वो आगे पीछे नहीं घूमती, वो एक जगह पर ही सेट रहती है। इसी तरह से हम आई बनाएंगे और एक और एक्स्ट्रा हम हुक लेंगे क्योंकि हमने उसके नाप की ही आई बनानी है। इसके लिए हुक को एक और हुक लेकर हम उसको नीचे रखकर सेट करके उसको मशीन को घुमा देंगे। क्योंकि हमने रेड बटन पर इसको रखा है, मशीन आगे पीछे नहीं घूमेंगी। अब हम इसको हुक को इससे निकाल देंगे क्योंकि अब इस हुक की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये आई देखिए कितनी बढ़िया तरह से बन गई है। और इस तरह से आप मशीन से बहुत अच्छी तरह से हुक और आई को बना लेंगे। इससे आपका काफ़ी टाइम बच जाएगा। ये देखिए कितनी पक्की तरह से ये लग गई है और मैंने इसको अच्छी तरह से खींच रहा है, फिर भी ये नहीं निकल रही। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। और भी इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। Thanks for watching.